क्या दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. दोस्तों फिर हम आगे हैं नौ बजकर पंद्रह मिनट पर एक नए स्टॉक को लेकर। हम इस नए स्टॉक का पूरा रिव्यू करेंगे और आप भी अगर इस स्टॉक के ऊपर अपने टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं तो आप भी स्टॉक के अंदर अपना पोर्टफोलियो बनाने की कोशिश करेंगे या ऑलरेडी स्टॉक के अंदर अपना पोर्टफोलियो बना चुके होंगे। दोस्तों स्टॉक का नाम है Sindhu Trade Links Limited company. Stock का हम पूरा रिव्यू करेंगे। दोस्तों स्टॉक का रिव्यू करने से पहले हम कंपनी की थोड़ी प्रोफाइल देख लेते हैं। कंपनी जो मेनली बिजनेस करती है, अगर कंपनी का बिजनेस देखते हैं तो दोस्तों जो कंपनी है mainly coal, coal logistic, coal mining, coal transportation, इसके अंदर मेनली कंपनी वर्क करती है। और कंपनी का दोस्तों अभी लेटेस्ट है घेवरा, कुसमुड़ा और दीपिका माइंस के साथ इनका काम चल रहा है, इनके लिए कंपनी काम चल रही है। दोस्तों कंपनी के और भी बिजनेस है जैसे कि लॉजिस्टिक्स है, कोल वॉशिंग है, पावर जनरेशन है, पावर डिस्ट्रीब्यूशन है, पावर ट्रांसमिशन है, रेलवे है। कंपनी का जो बिजनेस है फैला हुआ है, लेकिन अगर हम पूरे बिजनेस को इधर एक्सप्लोर करेंगे तो वीडियो इधर बहुत लंबा हो जाएगा। हम डायरेक्टली दोस्तों स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं और आज इस स्टॉक से रिलेटेड तीन बड़ी न्यूज है। अगर इन न्यूज को हम देखते हैं तो स्टॉक आगे अच्छा परफॉर्म करेगा। डायरेक्टली दोस्तों मैंने ओपन कर लिया मनी कंट्रोल की प्रो वेबसाइट, इधर हम देख लेते हैं जो कि Sindhu Trade Links Limited company का जो स्टॉक है, आपको पता होगा कि स्टॉक को स्प्लिट होना था वन रेशो टेन में, यानी अगर किसी के पास एक शेयर है तो वो स्टॉक है जो डायरेक्टली स्प्लिट हो जाएगा टेन शेयर में, जिसकी रिकॉर्ड डेट रखी गई है चार फरवरी दो हज़ार बाईस, यानी आज की डेट में जो स्टॉक है आपके जितने भी डीमैट अकाउंट है उसके अंदर टेन के से मल्टीप्लाई करके आपके अकाउंट में आ चुका होगा। जैसे ही दोस्तों कल की डेट में अगर हम तीन फरवरी दो हज़ार बाईस की बात करें, जैसे ही स्टॉक ने स्प्लिट हुआ तो दोस्तों रिकॉर्ड तोड़ इधर स्टॉक को बायर जाग गए हैं और स्टॉक ने पहले ही दिन, मतलब जैसे ही इसकी जो स्प्लिट के बाद लिस्टिंग हुई उसके दिन ही दोस्तों जो स्टॉक ने है बम्पर इधर अपर जो सर्किट लगा दिया। जैसा कि दोस्तों आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं एक सौ दस रुपए पच्चीस पैसे के ऊपर स्टॉक ने क्लोजिंग दिया। हालांकि जो ट्रेडिंग नहीं हो पाई है क्योंकि जो रिकॉर्ड डेट है चार फरवरी दो हज़ार बाईस है, लेकिन लेने वाले यानी स्टॉक को बायर इतने ज्यादा हो गए हैं कि जो स्टॉक है अपर सर्किट लगाकर इधर डायरेक्टली ओपन हुआ है। आप देख रहे होंगे पांच रुपए पच्चीस पैसे जो स्टॉक है अपर ओपन हुआ है, यानी पांच परसेंट का इधर जो अपर सर्किट स्टॉक ने लगाया है। यानी जैसे ही स्टॉक ने दोस्तों स्प्लिट किया, स्प्लिट करने के बाद अपडेट आई, बायरों ने तगड़ा इसके ऊपर अपना धावा बोल दिया और स्टॉक ने अपर सर्किट लगा दिया। तो आज के समय में अभी तक जो मार्केट ओपन नहीं हुई है, नौ पंद्रह पे मार्केट ओपन हो जाएगी, तब देखते हैं स्टॉक और कितना ऊपर जाता है। दोस्तों जो स्टॉक की फर्स्ट न्यूज है कि स्टॉक जो स्प्लिट हो चुका है और डायरेक्टली जिस, जिस जिनकी जो डीमैट अकाउंट में स्टॉक थे उनको टेन के मल्टीप्लाई के हिसाब से उनके डीमैट अकाउंट में आ चुका होगा। और दूसरी बात है, जैसे स्टॉक स्प्लिट हुआ कल यानी तीन फरवरी को, डायरेक्टली स्टॉक ने अपर सर्किट लगा दिया और एक सौ दस रुपए पच्चीस पैसे का इधर हाई बना दिया है, जो इसका जो मैक्सिमम हाई है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात क्या है ना, जो अभी Sindhu Links limited private company है, स्टॉक का हम आगे टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे। अभी जो कंपनी का कहना है कि कंपनी एनएससी के ऊपर बहुत ही जल्दी लिस्टिंग होने वाली है। कंपनी ने इससे रिलेटेड दोस्तों अप्लाई भी कर दिया। आपको पता है कि जो Sindhu Trade Links Limited company है ऑलरेडी बीएसई यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड है, अभी तक एनएससी है जी जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है उसके ऊपर लिस्टेड नहीं है। इसके लिए कंपनी ने अप्लाई कर दिया। ये आज की न्यूज आप लोग देख रहे होंगे कि 4 फरवरी 2022 को इधर डायरेक्टली जो कंपनी है इन्होंने इधर आप अपडेट देख रहे होंगे Sindhu Trade Links Limited is pleased to inform that it has made an application for to National Stock Exchange of India Limited to get direct listing for it equity share. दोस्तों अगर जो कोई भी अगर स्टॉक है अगर ऑलरेडी किसी दूसरी स्टॉक एक्सचेंज पर अगर लिस्टेड है तो कोई भी कंपनी उसको डायरेक्टली लिस्टेड करवा सकती है दूसरी किसी भी एक्सचेंज के ऊपर। जैसे कि आपको पता है कि जो Sindhu Trade Links Limited company है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्टेड है, तो जो Sindhu Trade Links लिमिटेड की तरफ से अपडेट आया, जो इसके जितने भी इसके कंपनी के ओनर है या कंपनी की तरफ से डायरेक्टली अप्लाई किया गया है कि भैया इसको भी जो एनएससी यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर भी लिस्ट करवाना है, क्योंकि आपको पता है कि कंपनी के जो प्रमोटर है या कंपनी का कहना है कि डायरेक्टली हम इससे अपने जितने भी जो स्टॉक है या अपनी कंपनी है आगे का फ्यूचर हम इसका ब्राइट देख रहे हैं और इसका जो रीच है उसको हम बढ़ाना चाहते हैं, इसलिए कंपनी ने नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को डायरेक्ट लिस्टिंग के लिए आज की डेट यानी 4 फरवरी 2022 को इससे रिलेटेड जो एप्लीकेशन है या फिर जो अप्लाई कर दिया। तो दोस्तों ये थे Sindhu Trade Links लिमिटेड के तीन मेन अपडेट की जो स्टॉक है स्प्लिट हो चुका है और जैसे ही दोस्तों स्टॉक स्प्लिट हुआ उसके बाद स्टॉक ने अपर सर्किट लगा दिया और जो कंपनी है Sindhu Trade कंपनी ने एनएससी के लिए डायरेक्टली अप्लाई कर दिया है कि जो डायरेक्ट जो लिस्टेड है कंपनी बहुत ही जल्दी एनएससी के जो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर बहुत ही जल्दी लिस्ट हो जाएगी और वहां पर भी जो बहुत सारे लोग ट्रेडिंग कर पाएंगे। तो अब हम स्टॉक का थोड़ा सा फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस देख लेते हैं स्टॉक कैसे परफॉर्म कर रहा है। दोस्तों मैं इधर आ गया हूं मनी कंट्रोल प्रो वेबसाइट पर। इधर देखिए जो स्टॉक है दोस्तों कल 3 फरवरी 2022 को Sindhu Trade Links Limited company का जैसे स्प्लिट होने के बाद बीएसई जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर दोस्तों आया, उसके बाद डायरेक्टली 5% का जो अपर सर्किट स्टॉक ने लगा दिया है। आपने देख रहे होंगे कि पांच रुपये पच्चीस पैसे पे डायरेक्टली क्लोजिंग हुई है। टोटल एक सौ दस रुपये पच्चीस पैसे पर स्टॉक ने क्लोजिंग दी है, क्योंकि दोस्तों स्टॉक का स्प्लिट होने के बाद पहले लगभग एक हज़ार पचास से ग्यारह सौ के बीच में ट्रेड कर रहा था, तो बहुत सारे लोग स्टॉक को ले नहीं पा रहे थे, लेकिन अभी स्प्लिट होने के बाद इसकी वैल्यू हो गई है एक सौ दस रुपए के आसपास। तो जो छोटे मोटे हमारे जैसे इन्वेस्टर हैं वो भी डायरेक्टली स्टॉक को बाई कर रहे हैं। अगर दोस्तों हम इसकी स्ट्रेंथ की बात करें, स्ट्रेंथ दोस्तों सेम है स्टॉक की पहले की तरह। अभी तक स्ट्रेंथ में कि बावन वीक के करीब जो न्यू बावन वीक का स्टॉक ने हाई बना दिया है एक सौ दस रुपए का। बुक वैल्यू पर शेयर दोस्तों अभी इंक्रीज हुई है। कंपनी के जो प्रमोटर है उन्होंने कोई प्लेज नहीं किया है। एफ एफ आई आई और जो एफ पी आई है वो अपनी जो शेयर होल्डिंग है इसके अंदर इंक्रीज करे, यानी फॉरेन इन्वेस्टर स्टॉक के अंदर पैसा डाल रहे हैं। स्टॉक ने 20% से ज्यादा इधर गेन किया है। अगर हम वीकनेस की बात करते हैं, वीकनेस भी दोस्तों हर स्टॉक में आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले कि नेट प्रॉफिट है थोड़ा सा डिक्लाइन हुआ है, क्वार्टरली नेट प्रॉफिट है, और जो मेजर फॉल है टीटीएम नेट प्रॉफिट हुआ है। तो ये दोस्तों थोड़ी सी इनकी जो वीकनेस दिखाई दे रही है।
अगर हम अभी की डेट में अगर हम इसके दोस्तों कम्युनिटी सेंटिमेंट्स को देखते हैं तो 60% इधर बाय की सलाह दी जा रही है, 40% सेल और 0% होल्डिंग। लेकिन जब भी आप स्टॉक को बाय सेल करते हैं अपनी जो टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस है वो आपको एक बार जरूर करना चाहिए। अगर दोस्तों हम इसके moving average, technical indicator, moving average, crossover इधर बुलिश नजर आ रहे हैं इधर, क्योंकि लोग इसके अंदर अभी दबा के बाय कर रहे हैं। और दोस्तों जो अगर इसका टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस है बुलिश है। अगर दोस्तों हम चार्ट के ऊपर नजर डालते हैं कि भैया चार्ट क्या बोल रहा है, देखिए मैंने पूरा चार्ट इधर ओपन कर रखा है अभी तक जो, क्योंकि आ, अभी जो 9:15 पर है, अभी आपको देख रहे होंगे कि 9:15 से पहले मैं जो ये वीडियो लगभग 8:30 बजे बना रहा हूं, तो जो इसकी वैल्यू है 1044 या फिर 1050 के आसपास दिखाई दे रही है। लेकिन जो स्प्लिट की रिकॉर्ड डेट रखी हुई है वो 4 फरवरी है, नौ बजकर पंद्रह मिनट पर स्टॉक स्प्लिट की जो वैल्यू है एक सौ दस रुपये इधर शो हो जाएगी। अगर हम दोस्तों इधर वॉल्यूम की देखते हैं तो देखिए वॉल्यूम इधर कितना इंक्रीज हुआ है। अभी जो स्प्लिट हुआ है स्टॉक टेन रेशियो वन में, तो इसलिए जो वॉल्यूम इधर दिखाई दे रही है स्टॉक ने अपर सर्किट का काम किया, यानी तुरंत उछाल आई है। अगर हम इसके आरएसआई की बात करते हैं, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, वो भी डाउन आया है। तो इधर हम दोस्तों स्टॉक के अंदर बाइंग बना सकते हैं मेरे हिसाब से, लेकिन आप अपने टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस जरूर देखिए। तो दोस्तों मेरे हिसाब से स्टॉक अगर आपके पास ऑलरेडी है तो आप होल्ड करके रख सकते हो। अगर आप न्यू बाइंग करने जा रहे हो तो इस लेवल के ऊपर आप बाइंग बना सकते हैं। दोस्तों जो Sindhu Trade Links Limited stock के बारे में आपका क्या रिव्यू है, प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर कमेंट करके बताइएगा। बहुत ही जल्दी जो कंपनी है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर रजिस्टर्ड होने जा रही है, एनएससी के ऊपर भी इसकी ट्रेडिंग शुरू हो जाएगी। और स्टॉक ने पहले ही दिन जो भैया 5% का अपर सर्किट टिका दिया है और बहुत ही जल्दी जो और न्यू रिकॉर्ड है स्टॉक बना सकता है। दोस्तों अगर आपका और कोई कमेंट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दोस्तों हम फिर मिलेंगे इसी तरह वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।